नमस्कार दोस्तों मेरे नाम है बालचंदर ब्रह्मांड सिद्याष्टों में आप सभी का स्वागत है आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे सिंग राशी के लिए करियर अप्शन कौन कौन से हो सकते है ऐसे कौन से क्षेतर है फिल्ड है जिसमें ये सिंग राशी काफी अच्छी तरिके से आगे बढ़ सकती है या फिर सिंग राशी में ऐसे कौन से गुन है जो गुन अगर किसी और क्षेतर में हमें दिखाई दे तो वो शेतर आपको चुनने में आसानी हो सकती है उसके बारे में चर्चा इस वीडियो में हम करने वाले हैं सिंग राशी के बारे में अगर कहा जाए तो इस राशी को जो नाम है वही सब कुछ बता देता है कि यह राशी है यह राशी कुछ अलग तरीके का जो field है वो select करती है मतलब जो बात कोई और नहीं कर सकता ऐसे जो field है वो select करती है या फिर center of attraction इन्हें बहुत अच्छा लगता है leading qualities इस राशी में काफी अच्छी होती है मतलब काफी लोगों को लेके चलना या फिर इसके अंटर काफी लोग होने चाहिए तो उसके लिए जो leading capacity इस राशी में काफी अच्छी दिखाई देती है जो काम बाकी लोग नहीं कर सकते वो काम करने की जो मान्यता है या फिर capacity है या capacity इस राशी में काफी अच्छी तरीके से पाई जाती है उसी प्रकर hard working nature काफी अच्छा है तो यह सभी बात अगर किसी और मतलब कोई और field में दिखाई दे तो यह राशी काफी अच्छी तरीके से सेटल हो जाती है तो फिर ऐसे field कौन से है इस field में यह सिंग राशी जाता करके पाई जाती है तो वो है सरकारी जो अधिकारी होती है मतलब government officer होते है जो कि बहुत ही जादा उच्छस तरीय होती है जो कौन से है उसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे पर नॉर्मली जो उच्छस तरीय जो सरकारी अफसर होते है अधिकारी होती है तो उनके कुनली में सिंग राशी काफी पाई जाती है administration यह जो राशी अच्छी तरीके से कर सकती है मतलब administration officer जिसे हैं अधिकारी होती है कोई भी आगर वेवस्ता हो उसके administration किस तरह से समालना है मतलब जो सभी department है तो यह बात है अब बात सिंगराशी काफी अच्छी तरीके से कर सकती है उसी प्रकार revenue officer है वो जो क्षेतर है वो क्षेतर भी सिंग राशी को काफी ज़्यादा बाता है collector देखें collector की जो पोस्ट होती है या फिर collector की जो उनमें जो गुन आवशक होते हैं वो गुन इस सिंग राशी में काफी अच्छी तरके से पाए जाते हैं उसी प्रकार district magistrate, custom officer इसमें भी मतलब यह जो क्षेतर है इस क्षेतर में भी सिंग राशी काफी अच्छी तरके से पाए जाती है फिर सिंग राशी में जो गुन होते हैं वो गुन यह जो क्षेतर है उसमें अच्छी तरके से पाए जाते हैं उसी प्रकार police officer, military officer मतलब ऐसे आपको मतलब आप धैर्यवान होना काफी ज़्यादा आवशक होता है risk taking capacity आप में होनी ज़्यादा आवशक होती है उसी प्रकार discipline होना भी काफी ज़्यादा आवशक हो जाता है तो यह जबी सिंग राशी के लिए काफी अच्छी तरके से बना सकती है नोकरी को सामने रखत यह जाता है या फिर उसमें भी यह जो सिंग राशी है काफी अच्छी तरीके से सेटल हो सकती है engineering शेत्र यह जहाँ पर technical नौलेज काफी ज़्यादा आवशक होता है तो वहां पर भी यह जो राशी है यह राशी काफी अच्छी तरीके से सेटल हो सकती है government जो contractors होते हैं वह पर भी यह जो सिंग राशी है, काफी अच्छी तरीके से सेटल हो सकती है, जो सभी जॉब है, जो सभी काम है, उसमें सेंट्रल गवर्मेंट के जो भी जॉब है, उसमें यह जो राशी है, यह राशी काफी अच्छी तरीके से सेटल हो सकती है, उसके बाद और एक जो फिल्ड जो फिल्ड यह राशी मतलब इसमें अच्छी तरिके से सेटल हो सकती है जो कि इनके लिए काफी ज़्यादा आवश्यक भी है मैं तो पुर्ण में या फिर इनमें काफी ज़्यादा उस फिल्ड का अट्रेक्शन भी होता है वो है स्पोर्ट्स में यह राशी स्पोर्ट्स में काफी ज़्यादा आवश्यक आगे बढ़ सकती है आउटडर गेम स्पोर्ट्स में भी इनडॉर आउटडर गेम होते हैं तो जो आउटडर गेम है जैसे कि क्रिकेट है बैडमिंटन है फुटबॉल है मतलब जो भी गेम जिसमें आपको शारिक शमता की काफी ज़्यादा आवश्यकता होती है लीडर्शिप कॉलिटी आप में होनी ज़्यादा आवश्यक होती है और दूसरे टीम के उपर मतलब दूसरे खिलाडी को उपर हावी होना जिसमें काफी ज़्यादा आवज़ धैरी शिल होना जैसे कि सिंग राशी सिंग जो सिंग है उसका गुनेदर में यह आई है देखे सिंग के बारे मैं अगर देखा जा तो उनमें मतलब सिंग जो है उसमें अगधर कोई कैपेसिटी बहुत ज़्यादा नहीं होती लेकिन सिया में confidence level बहुत ज़्यादा होता है तो यह जो अकेली राशी में confidence level बहुत ज़्यादा कि हम कर सकते हैं तो वो जो बात होती है वो बात आपको sports में काफी ज़्यादा आवशक होती है इसी वज़े से sports के लिए इस राशी में एक attraction काफी ज़्यादा होता है तो outdoor game होते हैं, outdoor game में यह जो राशी है काफी ज़्यादा आगे बढ़ सकती है, sportsmanship या sportsman भी यह राशी काफी अच्छी तरीके से हो सकती है, उसी प्रकर driving जो होती है, वो driving भी यह राशी काफी अच्छी तरीके से कर लेती है, aviation industries है, मतलब विमान सेवा है, उस aviation industry में भी यह रा तो यह सबी जो हमने अभी बात करें उस सभी मतलब जो क्षेत्र है उस प्रकार के जॉब या फिर उस प्रकार के बिजनेस ही यह राशी कर सकती है मतलब leading qualities जो भी काम हो या फिर नोकरी हो या फिर business हो उसमें leading qualities होनी चाहिए मतलब किसी भी प्रकार के निमनस्तर ही है जो job है ये राशी नहीं करीगा अगर करती है तो उसमें जादा settle नहीं होगी हमेशा उनको ये मतलब बास चुपती रहेगी कि मैं इस प्रकार का job कर रहा हूँ या फिर कर रही हूँ तो यह जो मैंने अभी गया अभी जो मैंने क्षेतर गिनवा है अगर उससे relate करने वाला अगर आपका job हो तो जरूर कीज़े आपकी जो राशी है काफे आगे तक बढ़ सकती है अभी के दुनिया में अगर देखा जाए जीवन में अगर देखा जाए तो और भी कई प्रकार के जो job है वो हो सकते है जो कि मैंने अभी जो list दी उसमें नहीं हो सकते लेकिन मैं आपको कुछ आपके जो गुन है qualities है वो बता देता हूँ अगर वो qualities require है मतलब उसकी चाह है अगर आप जो शेत्र आप चुनते हो उसमें तो वर्क शेत्र आप चुन सकते हो तो सबसे महित्व पुर्णबाद सिंग राशी के बारे में उनकी जो leading capacity है leadership capacity वो बहुत ज्यादा मतलब आवशक है मतलब इस राशी में leading capacity बहुत अच्छी होती है दूसरी बात जो निडरता है वो निडरता वो इस राशी में काफी अच्छी पाई जाती है और hard working nature काफी ज्यादा अच्छा होता है उसी प्र leadership qualities और confidence जो कि बहुत ज्यादा मेहतों पुर्ण है और unknown मतलब जिसके बारे में कोई और नहीं कर सकता और वो job या फिर जो टास्क है वो काफी नया है अगर उसे अच्छेव करना तो यह राशी पूरे जोर शोर से वो करेगे और अपने अंडर जो team रहेगी उसको भी साथ ल आप उसमें आपको सफलता अच्छी तरह के से मिल सकती है यह जो मैंने राशी कह रहा हूँ वो चंद्रमा के उपर आदा रहता है अगर आपको कुंडले के बारे में कुछ और फिल्ड है जो की जो मैंने कहा उससे रिलेट करने वाले नहीं है तो फिर आपके जो कुंडले उस कुंडली में मतलब रवी का जो स्तान है रवी के जो राशी है आपके कुंडली के जो दशमे कहा पर है दशमस्तान में कौन से ग्रह है या फिर नौमोश कुंडली में दशमस्तान में कौन से ग्रह है वो सभी क्या विचार करके आप जो सोचर उस कुरियर के बारे में सो आवशक होते है उसके बारे में चर्चा आप कोई वीडियो कैसे लगा आपने किस तरह से अनुभो किया इसके बारे में नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करना और अपना ये जो चैनल है ब्रह्मांड सिद्याश्टो इसे लाइक, शेर, सब्सक्राइब करना बेल आइकन भी दबा देना जिसके वज़ेसे आपने चैनल के नए नए वीडियो जो हर दिन अपलोड होते है उसके लेटेस नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाएगी धन्यवाब